नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। इस lockdown के अंदर जहां शरीर का हालचाल काफ़ी कम हो रहा है, हमें बाहर जाने की अनुमति ज़्यादा नहीं मिल रही है, इस कारणवश दो चीज़ें हो रही है। एक, बहुत सारे लोग प्रोन टू diabetes हो रहे हैं, जिसे हम प्री diabetes कहते हैं, और दूसरा, जिन्हें ऑलरेडी diabetes है उनके sugar कंट्रोलिंग में कुछ दिक्कतें आ रही है। जिसे कि हमने सुना है कि barley यानी कि यव ये sugar लेवल को कम करने में काफ़ी असरदार है। पर आज हमारे इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि barley यानी कि यव आपके शरीर पे कैसे काम करता है, कैसे वो sugar को कंट्रोल रखता है, किस तरह से उसे लेना चाहिए और उसके अदर बेनिफिट्स क्या है जो हमारे इस lockdown के अंदर बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि barley यानी यव, इसका उल्लेख हजारों साल पहले AYURVEDA में भी आया था। AYURVEDA के भी अंदर उन्होंने एक प्रमेह चैप्टर यानी जिसे आज हम diabetes से कंपेयर करते हैं, उसके अंदर भी ये बताने की कोशिश की है कि जो प्रमेही व्यक्ति है यानी कि जो डायबिटिक पेशेंट है, उसे अपने आहार के अंदर यानी कि अपने फूड के अंदर नित्य यव यानी barley का सेवन करना चाहिए। AYURVEDA का उद्देश्य खाली sugar कम करना नहीं है। AYURVEDA का उद्देश्य है कि शरीर के अंदर उस प्रकार का मेटाबॉलिक चेंजेस लाया जाए जिससे sugar अपने आप कंट्रोल हो सके। यानी कि संहिताकार यानी कि AYURVEDA को पहले से ही पता है कि यव के अंदर वो पोटेंसी है जिससे कि वो diabeties ही नहीं, diabetes से होने वाले जो कॉम्प्लिकेशन या मेटाबॉलिक एरर है उसके अंदर भी वो काम कर सकता है। आज का इस रिसर्च आर्टिकल का जो बेस मैं देने जा रहा हूँ वो दी लुंड यूनिवर्सिटी, उन्होंने अपने इस रिसर्च के अंदर ये प्रूव करने की कोशिश की है कि किस तरह से barley शरीर के ऊपर काम करता है और उन्होंने इस रिसर्च को किस तरह से किया। इनका कोलैबोरेशन जो था वो गॉथबर्ग यूनिवर्सिटी के एक रिसर्च आर्टिकल से था। तो आपके सामने आज दो रिसर्च आर्टिकल एक साथ मर्ज होके आ रहे हैं। इस रिसर्च की जो हेड है प्रोफेसर एनी नेल्सन, उनका ये कहना है कि barley यानी कि यव लेने के बाद अगर हम उसे करलन यानी कि पूरा का पूरा एक साथ उपयोग करें तो शरीर में जाने के बाद हमारे पेट में कुछ तो यानी कि अतड़ी में कुछ तो ऐसा चेंजेस कर रहा है कि जिससे हमारा मेटाबॉलिक करेक्शन हो रहा है। अब ये बात को वो बताना चाहते या प्रूव करना चाहते हैं कि ये किस तरह से होता है। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, उन्होंने इस रिसर्च के अंदर एक मध्यम वर्ग के कुछ लोगों को जिन्हें कोई भी बीमारी नहीं है उन्हें सिलेक्ट किया और उन्हें दिन में तीन बार खाने के लिए barley का ब्रेड दिया गया। उस ब्रेड के अंदर 85% जो था वो barley था, 15% हमारा आटा।
अब उनका काम ये था कि हमारे जो पेशेंट उस दिन barley खा रहे हैं, चौदह घंटे के अंदर उनके शरीर के भीतर, ब्लड के अंदर sugar का लेवल किस तरह से फ्लक्चुएट हो रहा है उसे हमें देखना है, यानी कि हम इसे diabetes का इंडिकेटर कहते हैं। तो इनका काम था कि इस स्टडी के अंदर barley खाने के बाद चौदह घंटे तक शरीर के ऊपर क्या प्रभाव होता है। अब इस रिसर्च के इफेक्ट में उन्होंने पहला ये देखा कि barley लेने के बाद मेटाबॉलिज्म चौदह घंटे तक काफ़ी हद तक अच्छा होता है। अच्छा होना मतलब क्या? पहली बात कि sugar तुरंत नहीं बढ़ती है। जैसे कि हम कोई भी चीज़ खाए, diabetes बढ़ना यानी कि sugar तुरंत बढ़ता है, इंसुलिन भी बढ़ता है, लेकिन कुछ देर के बाद, एक दो घंटे के बाद वो नॉर्मल होता है। Diabetes पेशेंट के अंदर यही प्रॉब्लम है कि उनका जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, यानी जो sugar ब्लड के अंदर है, वो जल्दी कंट्रोल नहीं आता। उन्होंने इस रिसर्च के अंदर ये देखा है कि barley लेने के बाद चौदह घंटे तक जो blood sugar है वो नियमित रूप से कंट्रोल था। दूसरा, जो इंसुलिन लेवल बहुत ही ज़्यादा बढ़ा हुआ है, जिसे हम कभी-कभी हाइपर इंसुलिमिया बोलते हैं, और ये कहा जाता है कि diabeties होने के पहले इंसुलिन लेवल का बढ़ना ये इंसुलिन रेजिस्टेंस दिखाता है, यानी कि एक तरह का मेटाबॉलिक एरर है जो diabeties को प्रोड्यूस करता है, उसके अंदर भी ये इंसुलिन के लेवल को कम रखता है। साथ ही साथ इंसुलिन सेंसिटिविटी भी कम करता है, जिसके थ्रू हमारा खाया हुआ शरीर में अच्छी तरह से उचित स्थान पे जाता है। और इस चीज़ में एक जो इंटरेस्टिंग बात है जो आज हमें ये देखना है कि जो भी इस barley का सेवन करता है, इसके सेवन के बाद इन्होंने ये देखा कि हमारे gut के अंदर, जिसे हम gut फ्लोरा कहते हैं, उसके अंदर बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं। एक गुड बैक्टीरिया होता है, एक बैड बैक्टीरिया होता है। अब barley लेने के बाद उन्होंने ये देखा कि हमारे gut के अंदर जो गुड बैक्टीरिया की एक्टिविटी है वो काफ़ी बढ़ जाती है, और जिसके कारण वो किसी भी फूड के कार्बोहाइड्रेट लेवल या ग्लाइसेमिक इंडेक्स को कंट्रोल रखते हैं। अब हम ये देखते हैं कि ये किस तरह के एंजाइम्स या बैक्टीरिया है जो ये काम करते हैं। सो, उन्होंने इस gut बैक्टीरिया को बताया Prevotella copri. इनका मानना ये है कि Prevotella copri जो है ये उस गुड बैक्टीरिया के ग्रुप में आता है जो हमारे शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन को कम करता है, हमारे मोटापे को कंट्रोल में रखता है, हमारे sugar को कम रखता है और हमारी इम्यूनिटी को बना के रखता है।
पर जैसे जैसे उम्र होती है और डायबिटिक या प्री डायबिटिक कंडीशन आता है, उसमें ये देखा गया है कि Prevotella copri जो बैक्टीरिया है वो धीरे धीरे हमारे शरीर के अंदर, हमारे gut के अंदर कम होते जाता है। इस कंक्लूजन में ये पाया गया कि जो व्यक्ति नियमित समय से barley यानी कि यव का सेवन करता है, उसके अंदर इस बैक्टीरिया का ग्रोथ और बढ़ता है, Prevotella copri का, और इसी के कारण जो भी अनवांटेड बैक्टीरिया या जो बैड बैक्टीरिया उनका धीरे धीरे संख्या कम होते जाता है। So barley indirectly directly Prevotella copri को बढ़ावा देता है, जिसके कारण हमारा sugar काफ़ी हद तक कम होता है। और ये खाली sugar के ऊपर नहीं, ये हमारे फैट मेटाबॉलिज्म के ऊपर भी काम आता है, यानी कि हमारे कोलेस्ट्रॉल के मेटाबॉलिज्म को भी कंट्रोल कर सकता है, हमारे फैट मेटाबॉलिज्म को भी कंट्रोल कर सकता है। यानी कि इस रिसर्च के अंदर ऐसा बेनिफिट आया गया कि जो barley नियमित समय तक ले उसे सबसे पहली बात diabetes जल्दी नहीं होता, diabetes कंट्रोल में होता है। जिसका मोटापा कम नहीं हो रहा उसका मोटापा कम हो सकता है, और साथ ही साथ किसी को और भी प्रकार का मेटाबॉलिक एरर है तो उसमें ये कंट्रोल कर सकता है। इसको लेने के लिए किस तरह से लिया जाए, इस रिसर्च के अंदर ये पाया गया कि इसे हमें हमेशा अपने खाना खाने के पहले लेना चाहिए, यानी कि मील के पहले लेना चाहिए। कहा ऐसा जाता है कि इसे लेने के बाद कभी-कभी भूख भी नहीं लगती, ऐसा किसी-किसी को होता है, पर ये उसका साइड इफेक्ट नहीं है। ये इसलिए होता है क्योंकि इसका मेटाबॉलिज्म काफ़ी स्लो होता है because of that bacteria. तो इसका बेनिफिट इस तरह भी हो सकता है कि जिसे मोटापा कम करना है वो अगर barley का नियमित दिन में तीन बार सेवन करे 200 ml में, सो उनकी भी एपेटाइट कुछ हद तक कम होती है और उन्हें वेट लॉस में हेल्प होता है। अब जिसे diabeties है उसके अंदर भी धीरे-धीरे मेटाबॉलिक करेक्शन और रिड्यूस होते जाता है, कम होते जाता है, और हमारे जो इंसुलिन इंसेंसिटिविटी है वो भी काफ़ी धीरे हद तक कम होती है। यानी कि barley अगर आप दिन में तीन बार नियमित सेवन करें तो आपका ग्लूकोज भी कम हो सकता है, आपका फैट मेटाबॉलिज्म भी नॉर्मलाइज हो सकता है और ये मेटाबॉलिक एरर जो है काफ़ी हद तक कम कर सकता है। अब आपको ये वीडियो कैसा लगा है या आप बता सकते हैं आपके कमेंट सेक्शन में। होप कि आप इस इंफॉर्मेशन को यूज़ करें अपने पेशेंट के अंदर और आप खुद देखें कि barley के यूज़ स्टार्ट करने के बाद आप उन्हें अगर नियमित दिन में 200 ml दिन में तीन बार दे तो विद इन एटीन डेज आपको कुछ तो बेनिफिट रिजल्ट मिल सकता है अलॉन्ग विथ देयर मेडिसिन. फिर भी इस चीज़ को यूज़ करने के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह लें और अपने किसी भी दवा का रोक न करें। धन्यवाद। हमारी वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो आप लाइक करें और सब्सक्राइब करें।
तो कल से ऑफिस खुला है। मतलब एक जून से।